साई राम प्यारे बच्चों बच्चों, आज हम यहाँ पर एस ए टू में आने वाले पाठों का आज हम यहाँ पर रिवीजन करेंगे। इसमें कौन-कौन से पाठ हैं? पाठ बारह आर्यन की करामात, पाठ चौदह राजस्थान की सैर और पाठ सोलह वरुण का आत्मविश्वास। तो बच्चों, आपको इन तीनों पाठों को अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि पाठ के बीच में से भी प्रश्न उत्तर पूछे जा सकते हैं। इसलिए बच्चों, आपको इन तीनों पाठों का पठन यानी रीडिंग करना अनिवार्य है। अभी बच्चों यहाँ पे देखिए, पहला प्रश्न दिया है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर में सही विकल्प को चुनिए। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर में सही विकल्प को चुनिए। यहाँ पे बच्चों देखिए, प्रश्न दिया है और उसके नीचे तीन विकल्प दिए हैं। जो सही विकल्प है उसको चुनना है और उस पर क्लिक करना है। अभी यहाँ पे देखिए, पहला दिया है, आर्यन के पास रेलगाड़ी में कौन बैठा था? आर्यन के पास रेलगाड़ी में कौन बैठा था? तीन विकल्प दिए हैं। पहला दिया है एक आदमी, एक सिपाही, एक सैनिक। तो इसका उत्तर क्या आएगा बच्चों? एक आदमी। तो इस तरह उसको चुनना है एक आदमी को और उस पर आपको क्लिक करना है। अगला प्रश्न देखिए, पुलिस ने आर्यन को इनाम देने के लिए कहाँ बुलाया? पुलिस ने आर्यन को इनाम देने के लिए कहाँ बुलाया? कहाँ पे बुलाया? इसके नीचे भी बच्चों देखिए तीन विकल्प दिए हैं। जो सही विकल्प है उस पर आपको क्लिक करना है। पुलिस स्टेशन, रेलवे स्टेशन, डाकघर। पुलिस ने आर्यन को इनाम, इनाम यानी पुरस्कार देने के लिए कहाँ पर बुलाया? Police station. तो इस पर आपको क्लिक करना है। अगला देखिए, रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है? रेगिस्तान का जहाज किसे कहा जाता है? ऊंट को, हाथी को, गाय को। तो इसका उत्तर क्या आया? रेगिस्तान का जहाज ऊंट को कहा जाता है। तो इस पर आपको क्लिक करना है। अगला देखिए, काव्या ने अर्पिता को किस माध्यम से अपनी राजस्थान यात्रा के बारे में बताया?
काव्या ने अर्पिता को किस माध्यम से अपनी राजस्थान यात्रा के बारे में बताया? पत्र के माध्यम से, मोबाइल के माध्यम से, कंप्यूटर के माध्यम से। तो किसके माध्यम से? राज काव्या ने अर्पिता को राजस्थान की यात्रा के बारे में बताया पत्र के माध्यम से। तो इस तरह से बच्चों आपको उत्तर पर क्लिक करना है। अगला देखिए, खाली जगह में आने वाले सही विकल्प को चुनिए। खाली जगह में आने वाले सही विकल्प को चुनिए। फिलिंग द ब्लैंक्स, यहाँ पे जो सही विकल्प है उसको चुनना है और उस पर आपको क्लिक करना है। पहला दिया है, माँ ने आर्यन से पैसे डैश देने के लिए कहा। चाची को, दादी को, नानी को। माँ ने आर्यन से पैसे देने के लिए किससे कहा? दादी को। तो दादी को आप पर इस पर क्लिक करना है। अगला प्रश्न देखिए, राजस्थान डैश बहुत प्रसिद्ध है। इस पे भी बच्चों देखिए तीन विकल्प दिए हैं। तीन विकल्पों को आपको ध्यान से पढ़ना है और जो सही है उस पर आपको क्लिक करना है। तो पहला दिया है किलो व महलों के लिए, वीरों के लिए, फूलों के लिए। तो राजस्थान किसके लिए प्रसिद्ध है? किलों व महलों के लिए। तो इस पर आपको क्लिक करना है। अगला प्रश्न देखिए, अर्पिता छुट्टियों में डैश घूमने गई थी। अर्पिता छुट्टियों में डैश घूमने गई थी। आगरा, शिमला, नेपाल। अर्पिता कहाँ घूमने गई थी छुट्टियों में? शिमला। तो इस पर आपको इस तरह से क्लिक करना है। देखिए, वरुण पढ़ने लिखने में डैश था। वरुण पढ़ने लिखने में डैश था। होशियार, कमजोर, चालाक। तो इसका उत्तर क्या आएगा? वरुण पढ़ने लिखने में होशियार था। तो इस तरह से आपको उत्तर पर क्लिक करना है। अगला प्रश्न देखिए बच्चों, who said to whom। नीचे दिए गए वाक्य किसने किससे कहे हैं? सही विकल्प चुनिए।
तुम स्वयं को अकेला मत समझो। तुम स्वयं को अकेला मत समझो। युवल ने वरुण से कहा, वरुण ने एक व्यक्ति से कहा, गुरुजी ने युवल से कहा। इसमें भी बच्चों देखिए तीन विकल्प दिए हैं, जो विकल्प सही है उस पर आपको क्लिक करना है। तुम स्वयं को अकेला मत समझो, तो यह वाक्य किसने और किससे कहे हैं? युवल ने वरुण से कहा। इस पर आपको क्लिक करना है। अगला प्रश्न देखिए, बेटा क्या तुम यह प्रमाणित कर सकते हो? बेटा क्या तुम यह प्रमाणित कर सकते हो? मनप्रीत ने आर्यन से कहा, बैंक मैनेजर ने आर्यन से कहा, टोपी वाले ने बैंक मैनेजर से कहा। यहाँ पे भी तीन विकल्प दिए हैं, जो विकल्प सही है उसको चुनना है और उस पर आपको क्लिक करना है। तो इसका उत्तर क्या आएगा बच्चों यहाँ पे? बेटा क्या तुम यह प्रमाणित कर सकते हो? यह वाक्य किसने और किससे कहे? बैंक मैनेजर ने आर्यन से कहा। इस पर आपको क्लिक करना है। अभी बच्चों यहाँ पे देखिए अगला प्रश्न, दिए गए वाक्य सही है या गलत, सही उत्तर चुनिए। यहाँ पे बच्चों देखिए नीचे वाक्य दिए हैं, उन वाक्यों को आपको पढ़ना है और पढ़कर क्लिक करना है कि यह वाक्य सही है या गलत। अगर सही है तो सही पर क्लिक करना है, अगर गलत है तो गलत पर आपको क्लिक करना है। तो पहला दिया है, ऊंट के पैर गद्दीदार होते हैं। ऊंट के पैर गद्दीदार होते हैं। यह वाक्य सही है या गलत? यह वाक्य सही है। इस तरह से बच्चों आपको क्लिक करना है। अगला देखिए, आर्यन, मनप्रीत और उसके दोस्तों ने टोपी वाले का पीछा किया। आर्यन, मनप्रीत और उसके दोस्तों ने टोपी वाले का पीछा किया। यह वाक्य सही है या गलत? यह वाक्य भी सही है। तो इस तरह से इस पर आपको क्लिक करना है। अगला देखिए, वरुण को ठीक होने में दो महीने का समय लगा। वरुण को ठीक होने में दो महीने का समय लगा। बच्चों इस वाक्य को ध्यान से पढ़िए, क्या यह वाक्य सही है? सही है या नहीं? यह वाक्य गलत है, क्योंकि वरुण को ठीक होने में दो महीने का समय नहीं लगा, एक महीने का समय लगा, तो इसलिए यह वाक्य गलत है। तो बच्चों आज का वीडियो हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगले वीडियो में हम हिंदी व्याकरण का रिवीजन करेंगे। धन्यवाद।